नमस्कार, मैं सुशील महापात्रा। आज मैं कश्मीर के उस खिलाड़ी का बात करने जा रहा हूं जो एक किलोमीटर की रफ्तार से गेंद फेंकता है। लोग उसे गजनी के नाम से बुलाते हैं। जो कभी डिस्ट्रिक्ट लेवल का मैच नहीं खेला, उसका चयन डायरेक्ट अंडर 19 टीम में हो गया और आजकल वो सनराइजर्स हैदराबाद के लिए आईपीएल में खेल रहा है। जी हां, मैं जिस खिलाड़ी की बात करने जा रहा हूं उसका नाम उमरान मलिक है। उमरान लगातार 150 किलोमीटर की रफ्तार से गेंदबाजी कर रहे हैं। Cricket प्रेमी उनका तुलना शोएब अख्तर और ब्रेट ली के साथ करने लगे हैं। जम्मू के गुजरनगर के उमरान की उम्र 22 साल है। इनके पिता जम्मू के शहीदी चौक पर पिछले 50 साल से फल बेचते हैं। उमरान मलिक ने 5 साल की उम्र में Cricket खेलना शुरू किया। बाद में परिवार ने उनका पूरा साथ दिया। उमरान का बॉलिंग एक्शन पाकिस्तान के पूर्व गेंदबाज वकार यूनुस से मिलता है, लेकिन उमरान कहते हैं उनका बॉलिंग एक्शन नेचुरल है, वो किसी की कॉपी नहीं करते हैं। उमरान ने जब Tennis बॉल Cricket खेलना शुरू किया तो उनकी स्पीड को देखते हुए जम्मू कश्मीर की हर टीम उन्हें अपने साथ रखना चाहती थी। धीरे धीरे वो Tennis बॉल के बाद लेदर बॉल Cricket खेलने लगे। अपने पहले लेदर बॉल मैच में उन्होंने शानदार गेंदबाजी की थी। जैसे जैसे उमरान का रेपुटेशन बढ़ते गया, लोग उन्हें अलग अलग नाम से बुलाने लगे। अब इन्हें लोग गजनी के नाम से भी बुलाते हैं। शुरुआत में उमरान के कोच रणधीर सिंह ने उन्हें काफी मदद की। इरफान पठान जम्मू कश्मीर टीम के मेंटर बने। इसके बाद उमरान को उनसे भी काफी कुछ सीखने को मिला। उमरान ऐसे खिलाड़ी हैं जो बिना डिस्ट्रिक्ट लेवल मैच खेलते हुए स्टेट अंडर 19 टीम में खेले। उमरान मलिक की जिंदगी में तब बदलाव आया जब अंडर 19 Cricket टीम के सिलेक्टर ने उन्हें नेट में गेंदबाजी करने के लिए कहा। सिलेक्टर ने उन्हें कहा कि आप इतना तेज गेंदबाजी करते हैं तो मैच क्यों नहीं खेलते। देश के अंडर 19 सिलेक्टर ने जम्मू कश्मीर के अंडर 19 सिलेक्टर से बात कर उमरान को मौका देने के लिए कहा। 2018 में जब उमरान मलिक को जम्मू कश्मीर अंडर 19 टीम का जगह मिली, तब उन्होंने अपने इंस्टाग्राम बायो में लिखा कि मैं भारत के लिए बहुत जल्द खेलने वाला हूं। अंडर 19 मैच का पहला गेंद इतना शानदार बाउंसर था कि फील्ड में मौजूद अंपायर ने उमरान से पूछा था, क्या आप नेशनल टीम में पहले खेल चुके हैं? इनका आईपीएल का सफर भी काफी रोचक रहा। 2020 में जम्मू कश्मीर के क्रिकेटर अब्दुल समद को सनराइजर हैदराबाद टीम में मौका मिला। समद की रेफरेंस पर मलिक को नेट में बॉलिंग करने के लिए बुलाया गया। नेट में मलिक के शानदार गेंदबाजी देखते हुए उनसे केदार जाधव ने पूछा था कि क्या आप टीम में हैं?
नेट में वो इतनी तेज गेंदबाजी कर रहे थे कि जनी बारिस्टो ने रिक्वेस्ट किया कि थोड़ा स्लो फेंके। 2020 के बाद 2021 में भी हैदराबाद उन्हें नेट बॉलर के लिए रिटेन किया। उसी समय सनराइजर हैदराबाद के खिलाड़ी टी नटराजन कोविड पॉजिटिव हो गए, तब मलिक को टीम में मौका मिला। उनके इस पहले मैच से ही क्रिकेट को प्यार करने वाले मलिक को प्यार करने लग गए थे। उनकी गेंदबाजी की हर तरफ तारीफ हो रही थी। मलिक अपने पहले मैच में 150 की स्पीड से गेंदबाजी की। बैंगलोर के खिलाफ दूसरे मैच में उनकी स्पीड एक तक पहुंच गई। मैच खत्म होने के बाद बैंगलोर के कप्तान विराट कोहली ने मलिक की तारीफ करते हुए कहा कि मलिक जैसे टैलेंटेड खिलाड़ी पर नजर बनाए रखने की जरूरत है, उनके टैलेंट का भरपूर इस्तेमाल होना चाहिए। आईपीएल ने मलिक की किस्मत को बदल दिया। क्रिकेट प्रेमियों के बीच मलिक की चर्चा थी। आईपीएल में शानदार प्रदर्शन के बाद मलिक को T20 World Cup के नेट में बॉलिंग करने को मौका मिला। किस्मत, मेहनत और दोस्तों की मदद ने मलिक को यहां तक पहुंचा दिया। सफर अभी शुरू हुआ है, मंजिल काफी दूर है, लेकिन मेहनत और लगन से मंजिल का रास्ता आसान होते जा रहा है। आज के लिए इतना ही। कभी और किसी खिलाड़ी का कहानी लेकर आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।